जय श्री कृष्णा, मेरी प्यारी सी फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे। आज TIPS WORLD पर मैं लेकर आई हूँ आपके लिए drumstick की एक आसान सी healthyrecipe. जिन लोगों को एनीमिया की प्रॉब्लम होती है उनके लिए बहुत अच्छी रहेगी। इसके अलावा ये डायबिटीज़, मोटापा और आँखों के रोगों के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहती है। तो चलिए आपको दिखाती हूँ कि आप इसको आसानी से घर पर कैसे बना सकते हैं। यहाँ पर आप दो मीडियम साइज़ की सहजन की फली ले लीजिए। इनको धोकर आप दो इंच के टुकड़ों में काट लीजिए और इनको छील लीजिए। अब आप एक कप लाल मसूर की दाल ले लीजिए। इनको आप धोकर आधे घंटे के लिए भिगो दीजिए। जब तक ये दाल भीग रही है तब तक हम आगे की रेसिपी की तैयारी कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर मैंने एक बड़ा प्याज लिया है जिसको छील कर धो लिया है और छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। आप चाहें तो इसमें दो से तीन कली लहसुन की भी डाल सकते हैं। अगर आप प्याज या लहसुन नहीं खाना चाहते हैं तो आप इन दोनों को ही स्किप कर सकते हैं। इसके बाद आप एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो बड़े लाल टमाटर ले लीजिए और इनको आप बारीक काट लीजिए। अब जब ये सब तैयार हो गया है तब आप एक प्रेशर कुकर ले लीजिए। उसमें सहजन की फली, लाल मसूर की दाल, प्याज, लहसुन, टमाटर और अदरक डाल दीजिए। अब आप इसमें एक चम्मच नमक और आधी छोटी चम्मच काली मिर्च भी इसमें मिला दीजिए। इसके बाद आप इसमें एक गिलास पानी डाल दीजिए और मीडियम फ्लेम पर इस प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर इसमें आप तीन से चार सीटी लगा लीजिए। अब जब ये पक गया है तब आप इसमें हैंड ग्राइंडर की मदद से इसको पीस लीजिए। आप चाहें तो इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं। अब इसको आप एक छान कर भगोने में निकाल लीजिए। ये आपको बहुत ज़्यादा थिक लगेगा तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डालकर आप इसको और भी थोड़ी देर के लिए पका सकते हैं। अब जब ये पककर तैयार हो गया है तब आप इसको हल्की सी काली मिर्च डालकर गर्मा-गर्म सर्व कीजिए। ऐसे ही झटपट बनने वाली आसान सी रेसिपी देखने के लिए आप हमेशा TIPS WORLD चैनल से जुड़े रहिए। कल एक नई रेसिपी के साथ मिलते हैं, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। मेरी तरफ से आप सभी लोगों को जय श्री कृष्णा।